हेलो स्टूडेंट्स, यदि आप लोगों को ICAR के फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है तो स्टूडेंट्स फर्स्ट राउंड में आप लोगों को लिखा मिल जाएगा नॉट अलॉटेड। और स्टूडेंट्स अब आप लोगों को सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। तो सेकंड काउंसलिंग में स्टूडेंट्स आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप लोगों को स्टूडेंट्स कुछ भी नहीं करना होगा, सिर्फ आपको वेट करना है, इंतजार करना है। क्योंकि स्टूडेंट्स आप देख लीजिए जिन लोगों को कॉलेज मिला हुआ है उन्हें सीट अलॉटमेंट हो चुकी है। सीट अलॉटमेंट होने के बाद में उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग चलेंगी अभी। तो ये सब की सब जो राउंड सिस्टम चलेगा स्टूडेंट्स वो सिर्फ फर्स्ट राउंड में जिन लोगों को कॉलेज अलॉट हुआ है उनके लिए होगा। अब आप लोगों को स्टूडेंट्स कुछ भी नहीं करना है, अब आप लोगों को स्टूडेंट्स डायरेक्ट वेट करना है 30 दिसंबर का, 30 दिसंबर का आपको वेट करना है सेकंड राउंड का। तो सेकंड राउंड स्टूडेंट्स आपका ऑटोमेटिक होगा, आपको कुछ भी नहीं करना है। सीट अलॉटमेंट आपको ठीक है सेकंड राउंड में देखने के लिए मिल जाएगा। शाम के 5 बजे के बाद में स्टूडेंट्स लगभग 6-7 के बीच में आप लोग चेक कर लीजिएगा कि आपको सीट अलॉट हुई है या नहीं हुई है। और यदि आपको सेकंड राउंड में कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो फिर स्टूडेंट्स आप लोगों का जो थर्ड राउंड है वो होगा फिर आपका 10 जनवरी से। तो आप लोगों को अभी कुछ भी नहीं करना है, जिन लोगों को कॉलेज नहीं मिला है सिर्फ आप वेट कीजिए। जिन लोगों को भी कॉलेज मिल चुका है उन्हें अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे और इसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और यदि आपको कॉलेज पसंद आता है तो आप उसे स्टूडेंट्स एक्सेप्ट कर सकते हैं, और यदि आपको एक्सेप्ट नहीं करना है तो उसे स्टूडेंट्स आप लोग फिर ठीक है अपग्रेड भी कर सकते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं फ्लॉट कर सकते हैं। तो आप वेट कीजिए, जिन लोगों को कॉलेज नहीं मिला है अभी कोई भी प्रोसेस आपको नहीं करना है, और जो भी प्रोसेस आपको करना होगा तो हम आपको बता देंगे। और जिन्हें फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल चुका है उन्हें जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा स्टूडेंट्स वो उन्हें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को ही स्कैन करके अपलोड करना होगा, फोटोकॉपी स्कैन करके करके आपको अपलोड नहीं करना है। साथ ही साथ में जो भी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होना चाहिए, हिंदी लैंग्वेज में आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना है। तो स्टूडेंट्स जो भी सेकंड राउंड के लिए वेट कर रहे हैं अब उन्हें 30 दिसंबर तक तो फिलहाल वेट ही करना पड़ेगा, और जो भी अपडेट आएगा हम आपको बता देंगे। तो ऐसे ही स्टूडेंट्स लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे स्टूडेंट्स अन्य अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.